Hello friends, study notes education में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में Gorela Pendra Marwahi में निकले स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय के विभिन्न पदों में से हिंदी माध्यम गणित व्याख्याता के लिए फॉर्म भरना सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन चालू कर लें ताकि आपको समय पर नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। इस ज़िले के ऑफिशियल वेबसाइट में भी जाकर आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे। यह सभी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से भी जाकर अपना आसानी से फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो यह फर्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। चलिए हम इसमें देखते हैं। इसमें कुछ दिशा निर्देश दिए हुए हैं, जैसे एक से अधिक पदों हेतु पृथक पृथक आवेदन करने होंगे। इसमें आप वेबसाइट में जाकर विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और 14/8/2021 तक अंतिम तिथि तक अपना फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। फर्स्ट में आपको ईमेल आईडी फिल करना है, उसके बाद इस नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, तो आपका फर्स्ट पेज कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड पेज देख लेते हैं। इसमें आवेदक का नाम लिखना है, इसमें कैपिटल अक्षर में आपको लिखना है, ध्यान देंगे। उसके बाद नेक्स्ट है पिताजी का नाम लिखना है, इसको भी अंग्रेजी के कैपिटल अक्षर में लिखना है। उसके बाद जन्मतिथि आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से डेट मंथ ईयर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर 1 जनवरी 2021 की स्थिति में उम्र या वर्ष लिखना है, तो यहाँ पर आपको फर्स्ट में वर्ष लिखना है। यहाँ पर आंसर जैसे आपका 23 साल है तो 23 साल फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको मंथ लिखना है, फिर उसके बाद दिन लिखना है। इसको आप कैलकुलेट करने के लिए गूगल में सर्च कर सकते हैं कैलकुलेटर करके, तो आपको आ जाएगा, फिर सर्च कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिंक आपका सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जाति वर्ग दिया हुआ है, जैसे आप जनरल है तो जनरल, ST SC OBC हैं तो आप इसके हिसाब से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको पत्र व्यवहार का पता लिखना है, तो पत्र व्यवहार के पते में कैपिटल कैपिटल कर लेंगे। उसके बाद अपना पता लिख देंगे। उसके बाद पिन नंबर भी आपको लिखना है, पिन नंबर के साथ आपको पता लिख देना है। उसके बाद इसको भी स्थायी पता में भी सेम कॉपी कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सेकंड वाले में मोबाइल नंबर लिखना है। अगर आपका नेक्स्ट दो मोबाइल नंबर है तो आपको यहाँ पर सेकंड वाले में भी लिख देना है। फिर उसके बाद क्या आप छत्तीसगढ़ के मूल निवासी, तो हाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका सेकंड पेज कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर थर्ड पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें ज़िले का नाम सेलेक्ट करना है। छत्तीसगढ़ की निवासी होने पर चयन कीजिए। आप यहाँ पर अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेंगे, तो हम यहाँ पर बिलासपुर सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो आपका थर्ड पेज कंप्लीट हो जाएगा।
फोर्थ पेज देख लेते हैं। इसमें लिखा है संविदा पद हेतु निम्न विद्यालय में से किसी एक का चयन करें। तो हम व्याख्याता गणित हिंदी माध्यम का भर रहे हैं, जिसमें पेंड्रा और मरवाही में लिखा हुआ है, तो हम एक में सेलेक्ट कर लेते हैं पहले। इसके बाद हम नेक्स्ट भी भरेंगे मरवाही में, तो हमको अलग अलग फॉर्म भरना पड़ेगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो फोर्थ पेज कंप्लीट हो जाएगा। अब हम फिफ्थ पेज में देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है संविदा पद का चयन कीजिए। हम इसमें गणित हिंदी माध्यम के लिए भर रहे हैं तो हम सेलेक्ट कर लेंगे। आप किसी भी माध्यम के लिए भर रहे हैं या भौतिकी के लिए भर रहे हैं तो आप इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा तो यह पेज कंप्लीट हो जाएगा। इस पेज में शैक्षणिक योग्यता का विवरण मांगा हुआ है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता पोस्ट ग्रेजुएट व्याख्याता पद के लिए है, तो इसमें हमारा MSc है तो MSc click कर देंगे। आपका कोई भी अदर सब्जेक्ट है या अदर विषय में है तो आप अदर में क्लिक करके यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यह पेज कंप्लीट हो जाएगा। इस पेज में हमें शैक्षणिक योग्यता का विवरण भरना है, तो हम व्याख्याता पद के लिए भर रहे हैं तो PG का विवरण भरेंगे। इसमें हम अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, तो हमारा मैथमेटिक्स है तो इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। आप इसी प्रकार सब्जेक्ट देख सकते हैं, आपका जो भी सब्जेक्ट होगा इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। अगर यहाँ सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है तो आप अदर में क्लिक करके अपना सब्जेक्ट फिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यह पेज कंप्लीट हो जाएगा। इस पेज में शैक्षणिक योग्यता का विवरण भरना है। इसमें हम इससे पहले जो भी पद सेलेक्ट किए हैं उसी के अनुसार हम इसमें भरेंगे। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं बिलासपुर यूनिवर्सिटी इसमें नहीं दिया हुआ है तो अदर पे क्लिक करके यहाँ पर बिलासपुर यूनिवर्सिटी कैपिटल में लिख लेंगे, बिलासपुर यूनिवर्सिटी। फिर उसके बाद उत्तीर्ण होने का वर्ष पूछा हुआ है तो वर्ष हम इसमें फिल कर देंगे 2018। उसके बाद पूर्णांक पूछा हुआ है तो पूर्णांक था 2000। उसके बाद इसमें प्राप्तांक पूछा हुआ है तो प्राप्तांक आप देख लेंगे, उसके बाद फिल कर देंगे। उसके बाद इसमें परसेंटेज पूछा हुआ है तो परसेंटेज को भी आप फिल कर देंगे। उसके बाद या आपके में ग्रेड दिया हुआ है तो इसमें लिख सकते हैं। उसके बाद इसमें आपको अनिवार्य रूप से चयन करना है तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें परीक्षा का माध्यम आपका क्या है, 10वीं में है हिंदी, हायर सेकेंडरी 12th class में है हिंदी, ग्रेजुएशन में हिंदी, PG में है इंग्लिश। तो आप इसी प्रकार सेलेक्ट कर लेंगे आपका जो भी माध्यम है। उसके बाद इस नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो आपका ये पेज कंप्लीट हो जाएगा। इस पेज में हमें व्यावसायिक योग्यता का विवरण देना है तो हम इसमें देख लेते हैं। अगर आपका DLED है तो इसमें भरेंगे, अगर आपका BEd है तो BEd पे क्लिक कर देंगे। इसमें देख सकते हैं MEd ये सब दिया हुआ है, आप अपने योग्यता के अनुसार इसमें भर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है तो अदर पे क्लिक करके यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका यह पेज कंप्लीट हो जाएगा। इसमें देख लेते हैं संलग्न 100 प्रमाणित पत्र। इसमें आपको कुछ निर्देश दिए हुए हैं, जैसे प्रमाण पत्र दस्तावेज अपलोड करने के पूर्व डॉक्यूमेंट को रीनेम करना, अपना नाम फर्स्ट में लिखना है, उसके बाद डॉक्यूमेंट का कौन सा अटैच कर रहे हैं उसको लिखना है। जैसे हम 10वीं का मार्कशीट अटैच कर रहे हैं तो आपका नाम पहले, उसके बाद 10th।
इस प्रकार हमको प्रमाण पत्र सेलेक्ट कर लेना है। तो हाई स्कूल का सेलेक्ट कर लेंगे, हायर सेकेंडरी स्कूल का सेलेक्ट कर लेंगे, ग्रेजुएशन का, पोस्ट ग्रेजुएशन का, उसके बाद बीएड का सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसमें आपका जाति बना है तो जाति का क्लिक कर लेंगे। उसके बाद निवास का, फिर नवीनतम पासपोर्ट, फिर हस्ताक्षर। इसमें आप टोटल काउंट कर लेंगे कितना है, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो यहाँ पर आपको दस्तावेज़ का लिखना है कि आपने कितना टिक किया है, तो 8 पे क्लिक किया है। उसके बाद नवीनतम पासपोर्ट आपको अपलोड करना है फ़ोटो का, तो यहाँ पर फ़ोटो का ऐड करके आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद हस्ताक्षर का नमूना भी आपको अपलोड करना है। उसके बाद 10वीं क्लास का अंकसूची आपको अपलोड करना है जिसमें आपका जन्मतिथि दिख सके। उसके बाद संविदा पद के लिए जो शैक्षणिक योग्यता दिया है, जैसे हमारा व्याख्याता के लिए भर रहे हैं तो PG है, अगर शिक्षक के लिए भरेंगे तो हमारा ग्रेजुएशन होगा। तो हम इसमें फाइल को अटैच कर देंगे। उसके बाद संविदा हेतु आवश्यक व्यावसायिक योग्यता बीएड है तो बीएड में आप ये फाइल को अपलोड कर देंगे। उसके बाद निवास पर अपलोड कर देंगे। उसके बाद जाति आपका है तो उसको अपलोड कर दीजिए। उसके बाद इसमें पद हेतु संबंधित कोई आवश्यक प्रमाण पत्र है तो उसे कर सकते हैं, अन्यथा नहीं कर सकते हैं। उसके बाद ये ऑप्शनल है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यह पेज कंप्लीट हो जाएगा। इस पेज में आपको अपनी प्राथमिकता भरना है। पद रिक्त होने की दशा में आपका आवेदन इस जिले में संचालित किसी भी स्वामी आत्मानंद शासकीय अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में विचार किया जा सकता है। अतः इच्छुक होने पर नियुक्ति हेतु अपनी प्राथमिकता निर्धारित कीजिए। तो आप इसमें 3 स्कूल दिए हैं, उसमें प्राथमिकता देख लेंगे। तो ऐसे इस प्रकार से क्लिक कर देंगे प्राथमिकता में। उसके बाद व्याख्याता गणित हिंदी माध्यम के लिए सेकंड वाले में नहीं दिया तो उसमें क्लिक नहीं करेंगे। उसके बाद घोषणा पत्र में यस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद send me a copy my response, तो आप इसको क्लिक कर देंगे तभी आपके ईमेल में सेंड हो जाएगा। फिर उसके बाद सबमिट में क्लिक कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपको इस प्रकार से शो ऑफ होगा। इसमें लिखा रहेगा आपका आवेदन कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी Gorela Pendra Marwahi में सफलतापूर्वक जमा कर दिया गया है। अगर आपको एडिट करना है इस फॉर्म को तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। सबमिट अनदर रिस्पॉन्स करना है, अगर आप अदर पोस्ट के लिए फिर से फॉर्म भरना चाहते हैं तो सेकंड पे क्लिक कर देंगे। यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कॉमेंट करें। इस वीडियो में इतना ही। चलिए दोस्तों, अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।